नमस्कार और वल्कम यौलू वल्ल अफेर्द आपको प्रशान धवन रिसेंटली आप सब लोगों ने आर्टिकल्स पड़े होंगे के बांग्लादेश ने ओफर कर दिया इंडिया को चिटगॉंग पोर्ट यहां पर आप देख पाओगे बांग्लादेश ओफर्स चिटगॉ पोर्ट फॉर्यूस तो इंडिया नाव यह ओफर बांग्लेश ने क्यों दिया है क्योंके वैसे मैं आपको यह बता दूँ चिटगॉंग पोर्ट बहुत ही ज्यादा इंपॉर्ट है बांग्लेश के लिए बताया जाता है कि इनका 70% इंपोर्ट एक्सपोर्ट इसी आगे बढ़ने से पहले आपसे question बूचूंगा कि recently दुनिया में पहली बार H3N8 bird flu का human case कहां दिखा है किस country में दिखा है बहुत news में था इस पे बहुत आर्टिकल पब्लिश हुए है कि इस देश में पहली बार H3N8 bird flu एक इनसान को हो गया यह है आपकी option US, China, Japan या फिर बांगदादेश दूसरा देश है भूटा नाव बांगदादेश की जो विजट थी इनकी यह काफी successful रही है यह जब उतरे बांगदेश के विदेश मंतरी ने इनका welcome किया फिर इनकी काफी लंबी meeting हुई directly शेख हसीना से जो बांगदेश की Prime Minister है और इसी meeting के दुरान शेख इंप्रूब हो सकती है जो all together region के लिए काफी अच्छा होगा और मैं आपको यह बता दूँ कि डॉक्टर एजया शंकर भी काफी pleasantly surprise रहे होंगे कि बांगदेश की तरफ से इतना एक अच्छा offer आ रहा है अब यहाँ पर आपका एक बहुत ही basic question आ सकता है कि सर एक बात three point of view से भी यूज कर लेंगे इसको तो इसका answer है नहीं यहाँ पर बांगदेश यह कह रहा है कि बड़े scale पर अगर आपको चिड़गॉंग पोर्ट यूज करना है अपनी north eastern states को connect करने के लिए with the rest of India तो आप यूज कर सकते हैं obviously हमको cargo के पैसे देने होंगे actually कोई भी बंदर कोई भी पोर्ट आप यूज करते हैं तो आपको वहाँ पे पैसे देने ही होंगे चाहे वो पोर्ट इंडिया में हो या फिर बांगदेश में हो बांगदेश simply यहाँ पर यह कह रहा है कि हम तियार है कि इंडिया चिड़गॉंग पोर्ट को बहुती बड़े scale पर यूज कर चल रहा है यहाँ पे जो आर्मी चीफ है यह तानाशा मन चुका है मगर सांक्शन्स और डिक्टेटर्शिप के अंडर भी हम देख रहे हैं कि मैनमार लगातार अपनी एकॉनमी को ग्रो कर रहा है और बांगदेश को थ्रेट यह कि बहुत सारे सेक्टर्स में इन दर फ्यू उस सब के इलावा आप अगर देखो तो बांगदेश ये भी जानता है कि इंडिया लॉंग टर्म में मैनमार पे जादा डिपेंडेंट हो सकता है नौर्थ इस टेट से कनेक्ट करने के लिए और बांगदेश इस रेस में पीछे छूट जाएगा क्योंकि आपको बताओगा कि इंडिया ने क्या किया है क्लादान मल्टी मोड प्रोजेक्ट की अंडर हमने डेवलप कर लिया है मैनमार में एक पोर्ट सित्वे के नाम से अब ये जो पोर्ट है यहाँ पर सीधा जो कार्गो है जो माल है इंडिया का ये यहाँ पर Алगा से ट्रावल करके फिर उस और जैसे जैसे इंडिया मेंनमार पर डिपेंडेंट होगा नौर्थी इसकी किनेक्टिविटी के लिए वैसे ही मेंनमार को इसका एकॉनोमिक बेनेफिट भी मिलेगा ये बात बंगलेश देख रहा है तो इमिलिटली बंगलेश ने आपर ये कह दिया कि देखिए को ऑफिशली कहता है चिटो ग्राम तो इसलिए आप देखोगे गूगल मैप में चिटो गॉंग आपको देखेगा नहीं अब आपको यहाँ पर देखेगा चिटो ग्राम तो बंगलादेश ये कह रहा है कि सीधा कोलकता से अपनी जो शिप है यह लाओ यहाँ पर चिटो ग कर लिए ना इस सब के अलावा बांगलदेश को यह बार पता है कि भविश्य में इंडिया बनने वाला है एक मैनुफैक्ट्रिंग पावर हाउस हम अल्रेड़ी उस रहा पे निगल पड़े हैं इंद फ्यूचर आप देखोगे कि इसमें मेजर डिलॉप्पेंट्स होंगी ना बांगलदेश को यह बताए कि बहुत सारी जो इंडियन कंपनीज हैं वो चाहती है कि जो स्पेर पार्ट्स की थोड़ी बहुत फैक्टरी है यह बांगलदेश में भी उपन करें इसके लिए इनको प्रॉपर क्नेक्टिविटी चाहिए होगी ना क्या बांगलदेश और गंटे लगेंगे वान ठर्टी एड घंटे मतलब के साड़े पांच दिन से भी उपर आपका समय लग जाएगा यहाँ पर आपको पच्पन से नेचर चाहिए होगे जगा जगा आपको अबरूबल चाहिए होगी बहुत ही लंबा प्रॉसेस है एक बार को मैं आपको यह बत बांगलादेश की कनेक्टिविटी जो हो सकती है उतनी अभी तक नहीं हुई है तो यह देखते हुए भी शेक हसीना ने यह का है कि चिटगांग पोर्ड का आप यूस कर लीजिए इससे और बांगलादेश की मार्किट में एकसेस करने में भी आपको आसानी होगी यह रोड बांगलादेश का मीडिया उटलेट है यह लोग यहाँ पर कहा रहे हैं कि इंडिया ने डिकलाइन कर दिया कोई भी कॉमेंट और मोमेंट बांगलादेश के विदेश मंतरी है इन्होंने एजय शंकर साब को यह कह दिया कि देखिए अमेरिकाने सांक्शन लगा रखी है बांगलेश में बहुत जड़ा क्राइम हो गया था यहाँ पर स्मगलिंग काफी बढ़ गई थी तो प्राइमिस्टरों बंगलेश ने सीधा अपने अंडर एक स्पेशल टाइप की बट्यालियन बनाई जहां पिन्होंने आर्मी के सोल्टर्स को उतार दिया देश में गवर्मेंट जो आरे भी है इसका गलत यूज़ कर रही है जो भी बंगलेश की करेंट गवर्मेंट के अगेंस बोलता है उसके खिलाब एक्शन लिया जाता है थूर दी आरे भी और काफी बार हुमन राइट्स वालेशन भी किये हैं इस आरे भी ने इस लिए युए से ने इस बंगलेश की नई बिटालियन की वज़े से बंगलेश पर लगा दिये सांक्शन और बंगलेश चाता है कि जल्दी से जल्दी ये सांक्शन रिमूग कर दिये जाएं तो यहाँ पर आप समझ सकते हैं कि इंडिया और बंगलेश के बीच में जो रिलेशन हैं वहाँ पर क क्या प्रॉब्लम्स हैं, क्या उपर्चिनोटीज है, ऐसा नहीं है, कि बांगलदेश बस फिदा हो गया, जैशंकर साब की इंगलिश पर और उन्होंने का कि सर आपने जैसे युवासे को जवाब दिया था ना, टूगो, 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 आपका ऐसा कुछ नहीं मामले में, और जगा भी connectivity के मामले में भी, तो obviously इंडिया इस offer को जाजेगा, परकेगा, फिर हम सोचेंगे, कि हमको यहाँ पर यह पोर्ड यूज़ करना चाहिए, या फिर नहीं, और हाँ, सब लोग के लिए काफी अच्छी न्यूज है, जो 20% डिसकाउंट है अनकाडमी क तो दो दिन के लिए यह discount extend कर दिया गया है, अब यह discount 30 तारीक के अंत में खतम हो जाएगा, तो अभी भी आपके पास chance है, comment section में जाएए, जिस exam की आप त्यारी कर रहे हैं, यहाँ पर उस link पर आप कर सकते हैं, click for example, आप prepare कर रहे हैं, UPSC पर, UPSC के link पर click करिए, और पर आप course purchase करना चाते हैं, यह आप कर सकते है purchase, but सीधा 20% discount प्राप करने के लिए code यहाँ पर use करिए, PD10 और prices गिरना शुरू हो जाएंगे, you will get flat 20% discount, यह discount बात बे 10% बन जाएगा, after the sale ends, so use the code PD10, and save your hard-earned money, so इसी note के साथ, यह है video कांथ, thank you for listening, and as always, God bless you all. कर दो कर दो